हेलो फ्रेंड्स, आपकी डिलीवरी हो गई है और डिलीवरी के बाद आपको ब्लीडिंग हो रही है, तो आपको ये चिंता सता रही होगी कि ये ब्लीडिंग क्यों हो रही है, ये कब तक होगी और ये क्या नॉर्मल है। तो इन्हीं सारे सवालों के जवाब देने के लिए मैं DrSushilaSaini आज आपके साथ उपलब्ध हूँ। सबसे पहले बात करेंगे कि ब्लीडिंग क्यों होती है या क्या होती है। डिलीवरी के बाद जो ब्लीडिंग होती है हम उसे लोकिया के नाम से जानते हैं। ये एक बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है। जैसा कि अपन देखते हैं कि कहीं पे भी अपने शरीर पर कोई घाव बन जाता है तो उससे पहले ब्लीडिंग होती है और धीरे-धीरे जब घाव में हीलिंग होने लगती है, घाव भरने लगता है, तो उसके बाद धीरे-धीरे उससे पानी रिसने जैसा होता है। तो ये भी उसी तरीके का एक प्रोसेस है। जब बच्चेदानी से बच्चा डिलीवर आउट होता है, प्लासेंटा निकल के आता है, तो वहाँ कुछ घाव बन जाते हैं जो धीरे-धीरे भरते हैं और अंदर का लेयर जब तक पूरा नहीं बन जाता तब तक ये ब्लीडिंग होती रहती है। तो ये ब्लीडिंग जनरली चार से छः हफ्ते तक होती है, लेकिन किसी-किसी लेडीज़ को बारह हफ्ते तक भी हो सकती है। जब ब्लीडिंग शुरू होती है तो ये लाल रंग की होती है, तीन से चार दिन तक ला, डार्क रेड भी हो सकती है और थोड़ा ब्राइट रेड भी हो सकती है, लेकिन उसके बाद में धीरे-धीरे इसका कलर चेंज होने लगता है और पहले हफ्ते के बाद ये पिंकिश कलर की होती है, यानी कि लाल रंग से गुलाबी रंग की तरफ शिफ्ट हो जाता है। लेकिन थर्ड वीक आते आते इसका कलर चेंज होकर येलोइश, वाइटिश या क्रीमिश हो जाता है। यानी कि जब घाव पूरा भरने लगता है तो जो पानी का रिसाव होने लगता है उसी तरीके का ये क्रीमिश वाइट डिस्चार्ज होने लगता है। जनरली पूरे दिन भर में तीन से चार पैड यूज़ करने पड़ते हैं और धीरे-धीरे पैड्स की संख्या कम होता जाता है। लेकिन यदि कुछ ऐसे लक्षण अगर आपको नज़र आते हैं तो आपको डॉक्टर को संपर्क करना चाहिए। सबसे पहला लक्षण है यदि आपको दो घंटे से ज़्यादा ब्लीडिंग काफ़ी हैवी हो रही है, यानी दो घंटे के अंदर आपको तीन से चार पैड यूज़ करने पड़ रहे हैं, बड़े-बड़े क्लॉट्स आ रहे हैं, ब्लीडिंग के साथ आपको क्रैम्प्स आ रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, आपको बुखार आ गया है, आपकी धड़कन बढ़ी है, घबराहट हो रही है, चक्कर आ रहे हैं, आपसे बेड से उठा नहीं जा रहा है, तो ये एक चिंता का विषय है। ऐसी स्थिति में आपको डॉक्टर को तुरंत संपर्क करना चाहिए क्योंकि इसमें कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। इसको हेमरेज बोलते हैं, पीपीएच बोलते हैं, और इसके अलावा इन्फेक्शन हो सकता है, सेप्सिस हो सकता है, जो आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। तो ऐसी स्थिति में लापरवाही बिल्कुल ना करें और डॉक्टर से जल्दी संपर्क करें। अब आपके दिमाग में एक सवाल होगा कि ये जो ब्लीडिंग है वो क्यों हो रही है। तो अंदर हमने भी बताया आपको कि जैसे डिलीवरी होती है उसके बाद जो घाव बन जाते हैं और उसका जो लेयर का फॉर्मेशन है वो होने में टाइम लेता है, तो तब तक आपको ब्लीडिंग होती है। लेकिन डिलीवरी के बाद थोड़ी इम्यूनिटी डाउन होने के कारण उसमें इन्फेक्शन का खतरा बढ़ जाता है और इन्फेक्शन यदि हो जाता है तो जो हमने अभी आपको चिंताजनक सिम्टम्स बताए वो सारे हो सकते हैं, यानी कि आपको बुखार हो सकता है, धड़कन बढ़ सकती है, बदबूदार पानी आ सकता है। तो ऐसी स्थिति में आप घर पर बिल्कुल ना बैठें और डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। डिलीवरी के बाद ये जो होने वाली ब्लीडिंग है, जो लोकिया के नाम से जानते हैं, ये जनरली जैसे सुबह सुबह हम उठते हैं सोकर तभी थोड़ी ज़्यादा हो सकती है, यूरिन पास करते समय या स्टूल पास करते समय यानी कि पॉटी करते समय इसकी मात्रा थोड़ी बढ़ सकती है।
इसके अलावा जब भी आप थोड़ा बहुत कोई वेट लिफ्ट करने की कोशिश करते हैं या छींकते हैं तो भी ब्लीडिंग ज़्यादा बढ़ जाती है। और जब आप ब्रेस्ट फीड कराते हैं तो ऑक्सीटोसिन का लेवल बढ़ता है बॉडी के अंदर, जैसे कि यूट्रस के अंदर क्रैम्प्स आते हैं या यूट्रस के मांसपेशियाँ सिकुड़ती है तो उस टाइम में भी ये ब्लीडिंग थोड़ी बढ़ जाती है। तो ये नॉर्मल पोजीशन से नॉर्मल स्थिति है, जब आपकी ब्लीडिंग नॉर्मल से थोड़ी बढ़ जाती है तो ऐसी स्थिति में आप चिंता ना करें कि मेरी ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है, क्योंकि हम जो बता रहे हैं कि दो से चार घंटे के अंदर दो से चार पैड यूज़ आपको करने पड़ रहे हैं, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन यदि आपको रूटीन एक्टिविटी में आपको थोड़ी थोड़ी ब्लीडिंग बढ़ रही है तो वो नॉर्मल है, इसलिए चिंता ना करें। तो डिलीवरी के बाद काफ़ी सारे चेंजेस बॉडी में देखने को मिलते हैं और उन्हीं में से लोकिया यानी कि जो ब्लीडिंग है डिलीवरी के बाद वाली, वो भी एक नॉर्मल पार्ट है। और धीरे धीरे जब यूट्रस का साइज़ इतना बड़ा होता है और वो धीरे धीरे छोटा होता जाता है और उसके साथ साथ ये डिस्चार्ज भी होता है और अंदर का लेयर का फॉर्मेशन भी हो जाता है, तो एक नॉर्मल ट्रांजिशन फेज़ को कवर करने का एक तरीका है नेचर का, जो कि होता है। तो इसके लिए चिंता करने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है और ये ऑटोमेटिक होता है, इसमें आपको कुछ करना नहीं होता, बस आपको अवेयर रहना होता है कि क्या नॉर्मल है क्या एबनॉर्मल है। नॉर्मल हमने आपको बताया, एबनॉर्मल हमने आपको बताया। जैसे ही आपको लगता है कि कुछ एबनॉर्मल हो रहा है जो कि नॉर्मल नहीं है, तो आपको डॉक्टर को रिपोर्ट करना चाहिए। जब हम डॉक्टर को लेट रिपोर्ट करते हैं तभी प्रॉब्लम्स बढ़ती हैं, क्योंकि यदि आपको मान लो कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है और आप घर पे ही ब्लीड करे जा रहे हैं और आप डॉक्टर के पास पहुंचते ही नहीं हैं, हो सकता है कि आपका बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाए और आपको शॉक में पहुंच जाए, यानी आपका ब्लड प्रेशर लॉस हो जाए, आपकी जान पर बनाए, तो ऐसी स्थिति में लैंड अप ना करें। यानी कि अगर आपको बहुत ज़्यादा फीवर आ रहा है, इन्फेक्शन हो गया और फिर भी आप डॉक्टर को संपर्क नहीं करते हैं, तो आपको जो सेप्सिस होता है वो हो सकता है, यानी कि आपकी जान के लाले पड़ सकते हैं। तो किसी भी चीज़ को हल्के से ना लें, नॉर्मल चीज़ को नॉर्मल है तब तक आप उससे चिंता ना करें, लेकिन जैसे इसमें कुछ एबनॉर्मल चीज़ें नज़र आती हैं डॉक्टर को रिपोर्ट करिए। और भी यदि आपको लगता है कि कुछ और पूछना रह गया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।